नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर पटना से, जहां बता दें कि नीतीश कैबिनेट की बड़ी बैठक आनन फानन में बड़ी बैठक कल बुलाई गई है, कल यानी 25 सितंबर को। बता दें कि बीते छह दिनों में ये लगातार दूसरी बैठक है जो नीतीश कुमार ने अपनी मंत्रिमंडल की बैठक यानी अपनी कैबिनेट की बैठक बुलाई है। बाज़ाब्ता एक जो है प्रेस रिलीज की गई है और इस, इस रिलीज के जरिए तमाम जितने भी मंत्री हैं उन्हें इनवाइट किया गया है, उन्हें बुलाया गया है। साथ ही साथ खुद नीतीश कुमार, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को भी इस मीटिंग में शामिल होने को कहा गया है। तो देखिए आखिरकार नीतीश कुमार इतने हड़बड़ी में क्यों हैं, आखिरकार छह दिनों में ये दूसरी कैबिनेट की बड़ी बैठक कल क्यों बुलाई जा रही है। प्रत्येक मंगलवार को निर्धारित रहता है कैबिनेट की मीटिंग जो है वो होती है। और अब जो बड़ी खबर पटना से है वो ये है कि नीतीश कैबिनेट की स्पेशल मीटिंग जो है वो कल यानी 25 सितंबर को बुलाई गई है। लगभग साढ़े तीन बजे ये मंत्रिमंडल कक्ष में ये मीटिंग होने वाली है और आपको इस वक्त, इस वक्त स्क्रीन पर वो प्रेस रिलीज दिखा रहे हैं, जहां देखिए आपको बता दें कि खुद नीतीश कुमार, डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और तमाम मंत्रियों को भी इस मीटिंग में शामिल होने के लिए कहा गया है। नीतीश कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक 25 सितंबर को यानी सोम-, सोमवार को साढ़े तीन बजे मंत्रिमंडल कक्ष में होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में यह बैठक होगी। बैठक में उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के साथ साथ सभी विभाग के मंत्री और सभी अधिकारी मौजूद रहेंगे। बैठक में कई महत्वपूर्ण प्रस्ताव पर मोहर लगने की संभावना जताई जा रही है। बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस वक्त काफी हड़बड़ी में भी दिख रहे हैं। एक तरफ पार्टी के नेताओं के साथ मैराथन मीटिंग कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर सरकार के स्तर पर भी जल्दी-जल्दी निर्णय लेने के मूड में दिख रहे हैं। नीतीश कुमार ने मंगलवार यानी 19 सितंबर को कैबिनेट की बैठक बुलाई थी, जिसमें कुल 45 एजेंडों पर मुहर लगाई गई थी। एक सप्ताह के भीतर एक बार फिर से नीतीश कुमार दूसरी बड़ी बैठक, दूसरी बार जो है कैबिनेट की बैठक करने जा रहे हैं। मंत्रिपरिषद की अहम बैठक सोमवार 25 सितंबर को शाम साढ़े सात बजे मुख्य सचिवालय में होगी। कैबिनेट बैठक को लेकर सभी विभाग के मंत्री और अधिकारियों को सूचना दे दी गई है, जिसमें कई एजेंडों पर मुहर लगाई जा सकती है। बता दें कि पिछले कैबिनेट की बैठक में कुल 45 एजेंडों पर मुहर लगी थी, जिसमें जूनियर कमिश्नर ऑफिसर का मानदेय 20,700 से बढ़ाकर 23,800 किया गया। वहीं सैप जवानों का मानदेय 17,250 से 19,800 किया गया, जबकि रसोइया का मानदेय 13,110 से बढ़ाकर 15,100 रुपए किया गया। वहीं राज्य के अधीनस्थ न्यायालयों में ड्राइवर के 85 पदों की स्वीकृति भी दी गई, जबकि राज्य के सभी एक लाख पंद्रह हजार नौ आंगनबाड़ी केंद्रों पर एलपीजी की सुविधा दो गैस सिलेंडर एवं चूल्हा सहित उपलब्ध कराने के लिए चौहत्तर करोड़ पचहत्तर लाख तो देखिए, लगातार ये दूसरी कैबिनेट की मीटिंग जो है वो छह दिनों के भीतर नीतीश कुमार करने जा रहे हैं। लगातार CM Nitish Kumar action mode में नजर आ रहे हैं, सचिवालय पहुंच जाते हैं औचक निरीक्षण के लिए पहुंच जाते हैं। और अब ऐसे में जो एक बार और बता दें कि बड़ी बैठक यानी नीतीश कैबिनेट की दूसरी बड़ी बैठक मात्र छह दिनों के भीतर करवाई जा रही है। वैसे हर मंगलवार को कैबिनेट की मीटिंग होती है, उसमें तमाम एजेंडों पर मुहर लगती है, लेकिन मंगलवार से पहले यानी सोमवार को ही करीब साढ़े तीन बजे नीतीश कुमार ने कैबिनेट की बैठक बुलाई है, जिसमें खुद CM Nitish Kumar, deputy CM Tejashwi Yadav और तमाम मंत्रियों को जो है इसमें आना होगा, इसमें उपलब्ध रहना होगा। तो चलिए फिलहाल इस खबर में बस इतना ही और वीडियोस अपडेट्स के लिए आप देखते रहे News4Nation.